जापान के रहने वाले अर्थिस वर्थी सोजी में रिमोटो बेहदी अनोकी जॉप करते हैं दरासरवा लोगों के साथ किराये पर जाते हैं सोजी खुद को किराये पर देते हैं सुनने में भले अर्टपटी लगी हो लेकिन यही सच्चाई है और सोजी मेरी मेटो ऐसा करके महीनों के लाखों रुपए तक कमाते हैं सोजी मेरी मेटो जापान के टोक्यो में रहते हैं अंजाल लोग उने किराय पर ले जाते हैं और उनके साथ समय बिताते हैं जल्चस बात याओं कि सोजी मेरी मेटो कोई काम नहीं करते लेकिन वह एक क्लाइन से 10,000 एन यानि कि करीब 7,000 रुपए तक वसूलते हैं इसके अलावा ट्रेवल और खाने का खर्च वो अलग से चार्ज करते हैं और अब तक 3,000 से अधिक लोगों को वो सर्विस दे चुके हैं रोजाना 2-3 लोग उन्हें रेंट पर ले जाते हैं और अब तक वो इससे कई लाख रुपए तक कमा चुके हैं अब जानते हैं कि सोजी को रेंट पर लोग क्यों ले जाते हैं बहुत से लोग सोजी को रेंट पर इसलिए ले जाते हैं क्योंकि वो बोर हो रहे होते हैं या फिर अकेलेपन का सिकार होते हैं सोजी लोगों के साथ बैठते हैं बाते करते हैं और रेस्पांस देते हैं और लंच डिनल करके वापस लोड आते हैं जाद अतर ऐसे लोग सोजी से मिलते हैं जिने कोई सुनने वाला चाहिए होता है जैसे तलाक सुदा लोग, हेल्थ इसूप से परसान लोग या आनदिक्कतों से परसान लोग एक सक्स ने तो सोजी को ये तक बता डाला कि उसने मडर किया है सोजी करते हैं कि कुछ लोग उनसे घर की सफाई, कपड़ों की धुलाई, नूट पोज और दोस्त बनने के लिए वे करते हैं हलाकि ऐसे काम सोजी बिलकुल भी नहीं करते यानि वो बिलकुल प्रोफेसनल की तरह ही लोगों के साथ रहते हैं और दोस्त बनने से साफ मना कर देते हैं, और सोजी का कहना है कि वो खुद से बाचित शुरू भी नहीं करते हैं अब जानते हैं कि सोजी ने इस अनुखे काम के शुरुवात कब और कैसे की थी सोजी 2018 में जब वो बेरोजगार थे तब इस औसमान जाप के सुरुआत की थी अपनी सेवाओं का भी ग्यापन करने के लिए डू नथिंग रेंटे मैन के नाम से एक ट्विका एकाउंट खोला था जिस पर अभी 2 लाग से अधिक फालोवर्स हैं सोजी कहते हैं कि मैं लोगों के अकेले पन और उनकी भावनाओं को समझ सकता हूँ सायद इसलिए लोग उन्हें बुलाते रहते हैं ये थी सोजी मेरी मेटो के अनोखी जॉब की कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्टर में जरूर बताएं उम्मित करता हूँ आपको वीडियो पसंद आयोगी ऐसे और भी इंट्रेस्टिन वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और बल आइकन प्रेस करना न भूलें